तो realme 7 pro device में एक new software update देखने के लिए मिला है जिसका version है c.19 का तो guys c.19 के update में realme 7 pro device में क्या क्या changes देखने के लिए मिला है इसी का आज full review करने वाल है तो guys साथ ही में बात करने वाल है कि आखर realme 7 pro device में realme UI 2.0 का stable update I mean official version कब तक देखने के लिए मिलेगा तो guys अगर आप भी है realme 7 pro device के users अगर आप एक वीडियो को देखने में इंटरेस्टेड तो वीडियो को फूल बॉस ज़रूर करना है वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके वेल नेटिफिकर कर देना तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गाइस Realme 7 Pro डवाइस में एक न्यूज वाटवेर अपडेट देखने के लिए मिला है जिसका वर्जन है C.19 का अगर इसके फाइल साइज के बारे हम बात करें तो एप्रोक्स आपको 765 MB का देखने के लिए मिल जाता है अगर यहां पे चैन्जेस के लिए बात करें तो यहां पे जो सबसे पहला चेंज से देखने के लिए मिला है वह सिस्टम में है लो गार इस किया गया है उर जो के दिख सकते हैं कि क्या का चेंज किया गया उसके बाद दूसरा चेंजस किया गया ए सिज्बान आपिमाइज हो weirdly देखते zatी इने और परफॉर्मेस किया गया तो गाइस यहीं के अच्छा चन्रेस है उसके तो बाद है यहाँ पर camera में changes किया गया है यहाँ पर दूसरा number में तो यह है fix the probabilistic camera automatic closing issue while recording video in 1080p 60fps में तो guys जो आप 60fps में video को record करते थे तो guys कभी कभी camera automatic close हो जाता था तो guys इसे यहाँ पर fix कर दिया है उसके बाद जो फिर से changes किया गया है वो फिर से camera में ही changes किया गया है वो है fix the thumbnails flashlight effect failure issue while shooting photos with the flashlight on in the real camera तो guys आप कभी कभी जो real camera से photo को जो shoot करते थे तो guys आप जो device का जो flashlight था वो automatic जो off हो जाता था तो guys इसे यहाँ पर fix कर दिया गया है तो guys उसके बाद जो next changes किया गया है वो call में किया गया है यानि कि जो आप call करते थे तो calling में changes किया गया है वो है fix the probabilistic recording failure issue in calling यानि कि जब calling करते थे तो recording वेगरा में जो आपको issue देखने के लिए मिलता था तो guys यहाँ पर इसे fix कर दिया गया है उसके बाद जो changes किया गया है वो changes है यहाँ पर setting में changes किया गया है तो यह एक अच्छा changes है तो guys जो setting में changes किया गया है चलिए उससे देखते हैं वो है fix the probabil screen flicker issue while pressing the back button from the permission pop-up of customization icon style to personalization interface तो guys यहाँ पे screen flicker जो आपको देखने के लिए मिलता था आपके device में उसे यहाँ पे fix कर दिया गया है उसके बाद जो change किया गया है वो भी setting में ही change किया गया है वो है fix the issue that opening a personal hot spot and turn on the personal hot spot notification result in continuously pushing notification while the personal hot spot was connected तो guys यहाँ पे hot spot में जी आपको problem fix करना पता था तो guys इसे भी यहाँ पे fix कर गया गया है तो guys जहाँ पे realme 7 pro device में जो new update देखने के लिए मिला है c.19 का तो guys इसमें ये कुछ सारे changes किये गया है तो guys अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें security patch देखने के लिए नहीं मिला है कि इसमें security patch का update देखने के लिए मिला है या फिर नहीं मिला है तो guys इसमें security patch देखने के लिए अभी भी रियल्मी 7 प्लो डेवाइस वही सिक्रेटी पैश पर रन कर रहा है कोई भी सिक्रेटी पैश का अपडेट देखने के लिए नहीं मिला है यह अपडेट अनली बग फिक्स अपडेट है तो यह अपडेट में कुछ यह सारे चिंजेस किये का है जो कि आप अभी इसकी है तो गाज अब बात करते हैं कि रियल्मी 7 प्लो डेवाइस में रियल्मी गालता प documents गवारे में लेकर अपडेट ही में अब भी उम्मीद जकता है कि आपको अब ये अफडेट ऊफिसियल वर्जन जल्दी देखने के लिए मिल जाएगा क्योंकि जो एक बगफिक्स अफडेट है वो देखने के लिए अब मिल गया है तो गाईज आपको जल्दी ही realme 7 pro device में देखने के लिए मिल जाएगा तो गाईज ये प्रिकेशन को जरूर प्रेस कर देना तो फिलाल में अभी के लिए इतना ही I hope कि आप लोगो यह वीडियो पसंद आया होगा अगर यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक जोर कर देना और हां इस वीडियो के बारे में आपका क्या opinion है नीचे comment section में जरूर बतान तो गाइस फिर मिलते हैं next वीडियो में